नमस्कार सभी को और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ISL के जितने भी Emerging Player अभी तक बनने हैं तो उनका क्या करीर रहा Emerging Player बनने के बात और अभी इस वक्त वो कहां पर खेल रहे हैं इस बारे में हम बात करेंगे और इस लीडियो में आपको और भी मज़ा आएगा अगर आप उन में से किसी एक प्लेयर के फैन हो तो आपको और भी ज्यादा मज़ा आएगा तो चलिए फिर हम जानते हैं सारे Emerging Players के बारे में और अभी इस वक्त हो कहां खेल रहे हैं तो जैसे कि आप जानते हैं 2014 से इंडियन सुपर लीग जो है स्टार्ट हुआ था और Emerging Player का अवार्ड उन प्लेयर के लिए रखा गया था जो कि यंग है और उस सीजन में जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है तो इंडियन सुपर लीग के पहले सीजन में यानी 2014 में इस अवार्ड को जीता था संदेज जिंगन भाई ने और उस समय केरला ब्लास्टर में खेला करते थे और उस सीजन में उन्होंने बहुत ही शांदार गेम खेला था जिसकी बदोलत उनको इंडिया टीम से भी कॉल मि किया उनको 80 के मोहन बागान ने साइन किया वहां से क्रोईशिया गया और आज वो इंडिया के वन आप दे बेस्ट डिफेंडर माने जाते और एक बहुत ही इंपोर्टेंट प्लेयर इंडिया टीम के लिए तो संदेज जिंगन भाई को जो इमर्जिंग प्लेयर का अवार् उस साल वो टॉप स्कुरर लिस्ट में भी थे छे गोल के साथ लेकिन उस समय उनको जो अवार्ड मिला था इमर्जिंग प्लेयर आप दे यर का यह मुझे कहीं नहीं लगता था कि उनको नहीं देना था उसके बीचे वज़य यह है एक तो वो 25 साल के थे और इमर्जिंग प वज़े से किसी भी क्लब में नहीं खेल रहा है लेकिन हम आशा करते हैं कि वो जल्दी वापस आए क्योंकि वो एक बहुत ही अच्छे प्लेयर है और इंडिया टीम को भी उनकी जरूरत है और क्लब में भी उनकी जरूरत है फिर उसके बाद हम चलते 2016 के सीजन में तो उस सी इंडिया टीम से उनको चांसेज मिले भी नहीं और 2016 में जोनका अवार्ड मिला था मुझे ऐसा लगता था कि और भी कई प्लेयर से जिनको इमर्जिंग प्लेयर का अवार्ड मिल सकता था जैसे कीन लुएस भी थे वैसे तो कीन लुएस उस समय 24 साल के थे लेकिन 2015 में जेज से भी उन्होंने बहुत अच्छा प्रफॉर्मेंस दिया है लेकिन वह इंडिया टीम के लिए अपना पर्फॉर्मेंस नहीं दिखा पा रहा है और अब तो उनकी पोजिशन भी लगभग जाही चुकी इंडिया टीम में फिर चलते हम नेक्स सीजन में हो है 2017 का सीजन तो 2017 के इसल का इमर्जिंग प्लेयर आप दे इयर का वाउड मिला था लाल रुवत थारा को जो कि केरला ब्लास्टर्स के प्लेयर थे और इससे पहले इसल में नहीं खिलते थे मतलब डेली डैनावल में लोन पर आया थे लेकिन में यह आई लीग में खिला करते थे और यह ड्राफ इसके वज़े से उनको कम गेम टाइम मिलना चालो हो गया केरला ब्लास्टर्स में फिर उन्होंने क्लब भी छोड़ दिया और 2021 में उन्होंने ओडिसा अफसी साइन किया लेकिन अभी भी स्ट्रगल कर रहे गेम टाइम के लिए उनको बहुत ही कम गेम खिलने को मिलता है तो बहुत ही सांदार परफॉर्मेंस उन्होंने इंडिया टीम के लिए के लिए ब्लास्टर्स के लिए आज है की प्लेयर है और इंडिया टीम का जो भी फ्यूचर है उसमें सहाल अब्दुल समध को कहीं न कहीं बिल्कुल देखा जाता है हर एक फैंस के द्वारा हर एक कोच क द्वारा तो हम यही आशा करते हैं कि सहाल अब्दुल समध बिल्कुल अपने परफॉर्मेंस को बस डेवलोप करते जाए और अच्छा करते जाए और जैसे वो केरिला ब्लास्टर्स के लिए बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं वैसे ही वो इंडिया टीम के लिए दे पाएं फिर इसके बाद हम चलते हैं नेक्स सीजन में तो 2019 का जो सीजन था उसमें सुमित राठी भाई को मिला था बहुत सारे डिफेंडर्स आज इंडिया में मौजूद है जो इनकी एज में है और जो इंडिया टीम में अभी तुरांत में खेल भी रहे तो हम आशा करते कि सुमित भाई बहुत अच्छा हाड़ वर्क करेंगे और आगे वो इंडिया टीम में जगे बनाएंगे फिर इसक इसके बाद इन्डिया टीम के लिए डेब्यू किया और आज की डेट में इंडिया टीम के सबसे महतपूर्म प्लेयर में कहूंगा ना स्रिफ इंडिया टीम के लिए मुंबई सिटी में भी आज एक खेल रहे तो बहुत ही इंपोर्टेंट प्लेयर माने जाते है और वन इन्डिया के इतने बड़े प्लेयर में आचुके हैं तो अपुया भाई के लिए तो हमारी best wishes हमेसा ही रहेगी तो यहीं थे हमारे पूरे emerging players जो अभी तक ISL में बने हैं और आप इन में से किस प्लेयर के personally fan है आप जरूर कमेंड में बताईएगा मैं तो भाई अपुया भा कि वो प्लेयर इस सीजन में इमर्जिंग प्लेयर बन सकता है ताकि हमको यह भी पता चल पाए कि आप कितने नस्दिक से उन प्लेयर को एनलाइज कर रहे हैं तो आप जरूर कमेंड में लिखके बताइएगा तो आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और एक जानकारी आप त में लिए में धनलाइज